हेलो दोस्तों, क्या आप भी कम मेहनत में अच्छी खेती करना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है, पूरा वीडियो जरूर देखिए। सबसे पहले आपको इसमें कौन सी वैरायटी लगाना है, तो पूसा नारंगी, पूसा बसंती गेंदा, अर्का अग्नि, अर्का बंगारा, ऐसी कई वैरायटी आप लगा सकते हो। मैरीगोल्ड को हम सभी एरिया में लगा सकते हैं और तीनों सीजन में हम लगा सकते हैं। ब्लैक सॉइल में अच्छे होते हैं और पीएच सात से सात पॉइंट पाँच होनी चाहिए। मैरीगोल्ड में दो जात होती है, अफ्रीकन जात तो उसका अंतर पिस्तालीस बाई पिस्तालीस सेंटीमीटर और फ्रेंच जात का तीस बाई तीस सेंटीमीटर। मैरीगोल्ड का प्लांटिंग ऋतु के हिसाब से साठ से सत्तर दिन में फ्लावर आने स्टार्ट हो जाते हैं, तो आप त्यौहार के हिसाब से लगा सकते हो। खाद तो सोइल प्रिपरेशन करते समय हेक्टर के हिसाब से 20 से 25 टन गोबर का खाद सोइल में मिक्स करना है और प्रति हेक्टर 200 केजी नाइट्रोजन, 100 केजी फास्फोरस और पोटास पूरा देना है। आपको इसमें पानी विंटर में आठ से दस दिन में और समर में चार से पाँच दिन में देना है। आपको ये दो बातों का खास ध्यान रखना है। पहला, इस प्लांट को टेका लगाना है और 40 दिन का प्लांट हो जाए तो प्लांट के ऊपर के ही हिस्से में पिंचिंग करना है। फ्लावर हार्वेस्टिंग तो फ्लावर पूरा खिल जाए तब करना है और अर्ली मॉर्निंग और इवनिंग में जब टेम्परेचर कम हो तब करना है। ओके फ्रेंड्स, ऐसी ही इंफॉर्मेटिव जानकारी के लिए अभी मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.